हलो फ्रेंब्स आपका सवागत है हमारे सीटेक चैनल में आज मैं आपके लिए वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें यह बताऊँगा कि आप किस तरह से वीडियो कार्ड को यूज कर सकते हैं है अपने कंप्पिटर में उसके क्या पायता है कहाँ क्कै की लोग बोलते हैं आपके मैं की लूबन मैं बताना चाता हूं क्यों अचफे को प्लीक कर एक ना थे है तो चलीун वीडियो को शुरू करते हैं फ्रेंज तो चलिए सबसे पहले कॉम्पूटर पर देख लेते हैं कि कहां से चेक किया लता है ग्राफिक और किस तरह से पता लगता कि कितना ग्राफिक का मैमरी है और रैम वगारा कितना है सबसे पहले देखिए अदि आप माई कॉम्पूटर पर क्लिक करके रैट क्लिक किज़ेगा प्रोपर्टी पर जाएगा तो आपको यहां पर सो करेगा रैम कितना है और उसके बाद में आपका जो ग्राफिक रैटिंग क्या है रैम कितना है यह साब कुछ सो करता है तो देखिए चौसर बीट का विंडो है और रैनिक सिस्टम और 4G वी रैम है और AMD का प्रोशेसर है तो यहां से पता लगता है आपका ग्राफिक ठीक है जब कॉम्पूटर पर राइड क्लिक किज़ेगा टाक्स बार पर राइड क्लिक किज़ेगा तो प्रोपर्टी पर यह सबस्क्राइड पर है इसथा रहा है तो कुछ विंडोस व होते हैं कि यहां से ओपन करके CPU पे यहां से भी चेक कर सकते हैं कि आपका वाज़े मीटर क्या है कितना प्रोफेर में सो कर रहा है तो इस तरह से पता लगता है आपका कॉंप्यूटर का स्पीड वेगर और बाइचान सब्सक्राइब होने लगे तो इससे आप चेक कर सकते हैं अब चलते हैं कि आप ग्राफिक मेमरी कहां से चेक करें तो राइट के लिग करें डेक्स्टो पे इसक्रीन रेजूलेशन पर जाईए उसके सामने आएगा आपका एडवांस सेटिंग एडवांस सेटिंग पर क्लिक किजिए उसके साथ ही इसको में देखिए यहां पर ओप्सन आ जाता है देखिए चीप टाइप तो मेरे अंदर जो नवेडिया जीफोर्स का ग्राफिक है जिसके बारे मैं आज में बात करने ग्राफिकार लगा रखा हूं और जीफोर्स का साथ सो दस इंटर्नल रैम तो यहां पर देखिए कि जो टोटल मेरा ग्राफिक है कंप्यूटर का हो है 3849 में मतलब लगभग 4 जीवी लेकिन मैं जो लगाया हूं इसके अंदर ग्राफिक हो है सिर्फ दो जीवी के ग्राफिक पहले से था मतलब जो एमडी के मदरबूर होते हैं तो जो एमडी का मदरबूर मेरा थोड़ा एडवांस है इसलिए इसमें ग्राफिकार इंडवैल्ड मिला था लेकिन तपर भी में खूस नहीं था थोड़ा हैंग टाइप को गेम वेगरा उतने बड़े नहीं चल पाते थ है और 3D वेरा का भी काम कर सुकूं में तो इसलिए मैं यहां पर अलग से जो 710 मोडल है जीटी निवेडिया का उस पर मैंने ग्राफिकार लगाया है तो यह सब बात होई कि यहां से आप चेक कर सकते हैं सिंपल है एडवांस पर सेटिंग पर आप यहां से ग्राफिक देख यहां से एड़ा है तो चलिए सबसे पहले हम लेते हैं कॉंप्यूटर के सॉफ्ट्रेयर फोटोसॉप के बार में क्योंकि आज कर से चला रहा हूं जो सामको छेवजा अप्लोड होता है वीडियो तो इसलिए मैं फोटोसॉप का सब से उपर रखा हूं अपने लिस्ट में और फोटोसॉप का बार मताता हूं कि किस तरह से फरक पड़ता है वीजी कार्ट से ग्राफिक कार्ट से फोटोसॉप के उपर तो माल लिजे कोई आप DSLR कैमरा या HD कैमरे से फोटो खीचे हैं या फिक काफी MP 10-15 MPCME का फोटो है और HD में बना रहे हैं तो जब आप उसको बना सकते हैं यदि आप ग्राफिक कार्ट अपने कॉंप्यूटर में लगा रखे हैं तो आप जैसे कोड्र आपे बड़े-बड़े काफी बड़े-बड़े बैनर देखते हैं वह सभी डिजाइन कर सकते हैं बहुत असानी से हैंग नहीं होता उससे फरक क्या होता है हैंग क्योंकि इसका जो ग्राफिक मेंडी होता है काफी ज्यादा बढ़ जाता है और सबसे इंपोर्टेंट बात क्या है फोटो सोप में कि जैसे आप ग्राफिक कार्ट को लगा लेते हैं तो उस पर आपको 3D का ओफ्शन सो होने लएगा यदि आपके पास जैसे AMD का कॉंप्यू करना है या फिर 3D बनाना है तो आप ग्राफिक कर लगा लेजिए तभी आपको फोटो सोप में सब काम कर सकते हैं तो यह तो हुआ फोटो सोपी बात अगला बात करते हैं हम मिक्सिंग जो लोग वीडियो रिकॉर्ड करते हैं साधी पार्टी विवा वेगरा बहुत कुछ अडिए पार्टी फां gloss वेगरा पे डियो रिकॉर्ड करते हैं स्टूडियो वसके यूज करते हैं उस रहोते हैं और उसके वार्टी होते हैं आपको च्छर्च ग्राफिक प्रोसेश होता है तो यह सब मिक्सिंग करते हैं फीर पीरियू सुच अपर और ब्रॉर्फिद यो तो फोड़ समय लगता है आप देखते होंगे यादि आप mixing चलाते हैं वीडियो चलाते हैं तो software mixing का तो आप देखते होगे कि सुवेरे reading लगाओ तो दो फर तक साम तक साम को लगाते हैं तो अगले दिन सुभा हो जाता है reading करते हैं तो यह सब में काफी फरक पड़ जाता है यादि आप ग्राफिक काड लगाते हैं तो यह दो घंटा में आपको हो जागा जो की बार घंटा में हुआ करता था तो इससे भी कई लोग इसको mixing card ही बोलते हैं कई लोग graphic card बोलते हैं यादि कोई पिनाकल वेगर रिच कर रहे तो लोग mixing card बोल देते हैं अब हम बात करते हैं gaming का तो gaming जैसे कि आप computer release करते हैं गेम खिलते हैं बड़ी बड़ी गेम होते हैं बहुत असारी तरीके साब इस पर चला सकते हैं जैसे Call of Duty World at War, Cryasis जो high performance गेमें होती है जो HET होती है और काफी ज्यादा ग्राफिक लेता है जैसे 10 ग्राफिक लगा लेते हैं तो वह सारी गेमें बहुत असाइन तरीक से आपको computer पर रण करेगा और यह जिरूरी नहीं कि आपको system यह होना चाहिए आप डूर के बाद जो भी 945 बाद यतने भी आया है वोट सब में आप ग्राफिक लगा सकते हैं उससे पहले वाले ग्राफ यह स्टीडियो माया इस्टीडियो यह फिर आर्टो कैड ले लिजिए यह सब प्रोई सॉलिड वार्क यह सब सब्सक्राइब भी बहुत फरक पड़ता है यह आप ग्राफिक आड लगा लगा रखें तो बहुत बढ़ियां से काम करेगा हैं नहीं होगा तो ग्राफिक आड नहीं होता है अलग से लगा हुआ तो क्या करता है कि दो ग्राफिक में कनवर्ट करके उसी से हमारा सारा डिस्प्ले चलाता होता है लेकिन जब हम अलग से ग्राफिक आड लगा लेते हैं तो वह पांसो एमबी जो आपका दोजबी रैम है उस पूरा पूरा फ्री हो सब्सक्राइब तो जब दोट और पूरा पूरा नगी जाए जए व्हां वेलेगा तो इस तरह से ज्यादा लोट नहीं पुटो प्री खराम लेलेगा अदक पड़ता की लिए तो लेको रिखोंट इतना एमबी गा कितना जीवी का तो देए पांसो एम याता है आना बंद ह मेरे पास देखिए मैंने इस कंपनी का इस कंपनी का ग्राफिक आड लिया था और मेरे पास तिसरा है पहले मैंने 500 मिलिया और मैंने लिया हूं तूजीवी तूजीवी मेरे वो 3000 से नीची मिला है लवाग 100-100 उर्पया कम में मिला है जिसक्रेशा में लिंक है लेकिन मैं आल्लाइन इसको परचेज नहीं किया था लेकिन मैं बाद में जेखा तो दोनों रेट सेम नहीं है बस एक डिस्पैर चार्ज आपको फरक पड़ेग और कुछ नहीं तो देखिए उसके बाद ग्राफिक कार्ट में क्या मिलता है ग्राफिक कार्ट में आपको मिलेगा HDMI पोर्ट जिससे आप टीवी पे अपना कम्पूटर आराम से चला सकते हैं अलग से बिना कोई बॉक्स वेरा लगाए हुए LED वेगरा पे DVI पोर्ट यह तो इस तरह से मैं कहता हूँ कि यदि आप प्रोफेशनल है चलाना है काम है तो आप ग्राफिक कर लीजिए उससे आपको बहुत फरक बड़ता है जल्दी काम हो जाता है तो जो काम आपका 10 मिनिट में होना है वो काम आपको 5 मिनिट में 2 मिनिट में आपको करके देजएगा तो फ्रेंश यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दिजिए शेयर कीजिए ताकि और लोगों को बताइए भी और हमारे चैनल को सस्क्राइब करना मत भूलिएगा मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक पर अगला अच्छा सा ओप्शन लाग है तब कर दिए बाबे कर दिए धर अगले वीडियो थाभ है तब कर दो Convenक टिएग